हेलो हाई नमस्ते मैं हूँ शिखा शर्मा और आप देख रहे हैं हिंदी राश कॉंटुवर्सी गॉसिप और मसाला और बहुत कुछ हमारे स्पेशल सेगमेंट में आपका बहुत स्वागत है थैंक गॉर ये 1960 नहीं है और 1960 में सोशल मीडिया नहीं था नहीं तो यकीन मानिए शर्मीला टैगोर, जीनत अमान, परवीन बाबी जैसी कई अभिनेत्रिया टॉलर्स के लिस्ट में टॉप कर रही होती ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि अब सोशल मीडिया पे टॉलर्स कुछ भी कहते हैं कुछ भी कहने लग जाते हैं, कुछ भी टाइप करने लग जाते हैं, लेकिन थांक्स टू यू, अब आप लोगों की सोच बदल रही है अब आप लोग इस सीन्स को इतना बड़ा बवाल नहीं मचाते हैं अब मलंगी देख लो, दिशा पतानी ने स्विम्सूट पैंट कर फिल्म में क्या बोल्ट सीन्स दिया हैं लेकिन फिर भी कोई बवाल, कोई सवाल कहीं नहीं आया फिल्म का पोस्टर भी देखो, इसमें दिशा पतानी स्पाइडर मैन की तरह अधित्य के कंधे पर चड़ कर उन्हें किस कर रही है लेकिन इस पर कुछ हुआ, इसमें किसी ने कोई बवाल मचाया? नहीं लेकिन एक जमाना ऐसा था जब शर्मिला टैगॉर पर बहुत सारे सवाल उठे थे यह जमाना था 1967 का An Evening in Paris के लिए जिसमें शर्मिला टैगॉर स्विम्सूट नहीं बलकि बिकिनी पहनना चाहती थी और इसके लिए उन्हें अपने डिरेक्टर से जिद करने पड़ी सोचे डिरेक्टर खुद कह रहा है कि स्विम्सूट पहनो और शर्मिला टैगॉर कह रही है कि नहीं मुझे तो बिकिनी पहननी है कितना बोल्ड स्टेप था ना ये ऐसे ही बोल्ड स्टेप परवीन बापी, डिम्पल का पाडिया जैसे बहुत सारी अभिनेतियों ने अपना है लेकिन आप अपने लिए तारिया बजाईए क्योंकि अब आप ऐसा कुछ नहीं सोचते हैं अब आप इन चीज़ों को बहुत ही लाइटली लेते हैं और बड़े परवे बड़े शान से देखते हैं मुझे पता है कि ये वीडियो देखें दिशा पटानी बहुत खुश होने वाली है तो आने वाले समय में ऐसा बहुत बार होगा कि बहुत सारी अभिनेतियां स्विम सूट पहनेगी, इंटिमेट सीन्स देंगी, किस भी करेंगी लेकिन इस किस का किस्ता नहीं बनेगा तो इसके लिए अपना कंदा थप थप आईए और हम आपको थांक्यू कहते हैं कि आपने इस कंटेंट को बहुत प्यार दिया कॉंट्रिवसी गौस्टे पर मसाला जैसी बहुत सारी खबरों के लिए देखते रहिए हिंदी राज